तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमें लिंजा को दिखाता है जो एक नदी के किनारे बैठा रहता है। फिर वो खुद ही खुद से कह रहा होता है कि आजकल की छोटी सी लड़कियों के दिमाग में किस तरह का हैबिट रहता है। वैसे यहाँ पे कुछ तो गलत है। उस लड़के ने मुझे अचानक से पूछा कि कॉस्ट डिमन को याचन ने मार डाला, वैसे उसे कॉस्ट डिमन के बारे में कैसे पता चला? और किंगडम सिटी पे इतना भी टाइम नहीं है कि हर सिटी पे जाके वो ये न्यूज़ फैलाए। और वैसे मुझे लग रहा है कि कुछ प्रॉब्लम है, इसका मतलब जरूर कुछ प्रॉब्लम है। सिर्फ फोर्थ जूनियर सिस्टर ही नहीं, second junior sister, third junior sister, यहाँ तक कि जो वोनिंग भी कुछ एबनॉर्मल बिहेव कर रही है। और इस बार डिमन स्लेइंग ऑपरेशन पे हर कोई जैसा काम किया, देख के लग रहा था सभी को कि हर कोई फ्यूचर प्रेडिक्ट करके रखा है। और उसके साथ ही साथ योरोंग और यूई यानी मेरे second junior sister third junior sister दोनों को ही पता था कि मैं मास्टर के कपड़े चोरी करने वाला हूँ, तो वो दोनों पहले ही अपना एक्ट शुरू कर दिया था। क्या ये पॉसिबिलिटी हो सकता है कि वो दोनों रिबॉर्न हुआ है और या फिर वो दोनों मेरे जैसे टाइम ट्रेवलर है और स्क्रिप्ट के बारे में सब कुछ पता है? वैसे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, पर यहाँ पे जितने सारे साइड प्लॉट था वो सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। चलो आप देखना होगा five Mardian martial art competition में कैसा परफॉर्मेंस होता है। फिर लिंसा वहां से जाने लगता है। फिर वो मनी मन में क्या रहा था कि वैसे बहुत दिन हो गया मास्टर से मैं नहीं मिला। सीन शिफ्ट होता है, हमें लोटस केव को दिखाते हैं। उसी केव के अंदर हमें जाओ होंगलिंग को दिखाती है जो कुछ पी रही होती है। वो भी मन मन में कह रही होती है ये पांचों दिन गुजार चुका है है ना, और मेरे पास रही हेवनली मेमोरी के हिसाब से ये रॉन्ग क्रॉस डिमन को मारने के बाद वापस लौट आएगी। वैसे इस बार मेरे जैसे एक इंसान जिसको फ्यूचर के बारे में पता है, मैं किसी भी चीज़ पे इंटरफेयर नहीं करूंगी, पर यहाँ पे कोई एक्सीडेंट तो नहीं होगा, है ना। और वैसे हेवनली मेमोरी के हिसाब से मुझे नहीं पता चले कि वो किंगडम सिटी के अंदर सबसे बिग डीमन कौन है। तभी अचानक हम जाओ होंगलिंग को देखते हैं जो ब्लास्टिंग करती हुई और गुस्सा करते हुए मनी मन में कह रही होती, अगर वो डीमन मेरे जावनार को चोट पहुंचाने का कोशिश करता है तो मैं एक ही स्वॉर्ड की मदद से पूरी सिटी को बर्बाद कर दूंगी। तभी अचानक हमें दिखाया जाता है कि जाओ होंगलिंग की नजर लिंजा को दिया हुआ मोजे की तरफ जाती है। फिर होंगलिन मनी मन में कह रही होती है कि अगर मैं इस चीज़ को पहन के उससे मिलती हूँ क्या वो खुश होगा। उसके बाद हम जाओ होंगलिन को देखते हैं जो उस मोजे को पहनने लगता है। पर तभी अचानक हमें दिखाया जाता है कि उस रूम का दरवाजा ओपन करते हुए लिंजाओ आ जाता है। फिर वो कहते हैं कि मास्टर आपका डिसाइपल वापस आ चुका है, क्या सरप्राइज हुए? और सामने का नजारा देखने के बाद हमें लिंजा को दिखाया जाता है जिसके सर से पसीना आ रहा होता है। और वहीं पे हम दूसरी तरफ जाओ होंगलिंग को देखते हैं जो लिंजिन को यहाँ पे देखने के बाद टोटली शॉक हो गई होती है, वो ब्लास्टिंग कर रही होती है, उसके भी सर से पसीना आ रही होती है। फिर अचानक से जाओ होंगलिंग अपने पैर को ढक लेती है और वहीं पे हम लिंजाओ को देखते हैं जो दूसरी तरफ अपना मुंह घुमा लेता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है, मैं जब मास्टर के आसपास नहीं रहता हूँ तब उस समय मास्टर ब्लैक सिल्क मोजे को पहनता है। आ, आ, मैंने क्या देख लिया, यहाँ पे कोई कुछ तो कहो ताकि इस एम्बेरसमेंट सिचुएशन से बाहर निकल सके। तभी अचानक से हमें दिखाया जाता है कि लिंजिन के पीछे से जाओ होंगलिंग को जो कह रही होती है कि तुमने अभी देखा है ना, पर हमें लिंजिन को दिखाते हैं जिसके नोज ब्लीडिंग होने लगता है। फिर वो मुड़ते हुए कह रहा था कि आपको ये डिसाइपल कुछ नहीं देखा। वहीं पर हमें जाओ होंगलिंग को दिखाते हैं जो कुछ भी नहीं कह रही होती है। और ये देखने के बाद लिंजाओ कह रहा होता है कि मास्टर, पर तभी अचानक हमें लिंजाओ को देखते हैं जो एक अलग ही डायमेंशन में चला जाता है। और वहीं पे लिंजाओ के सामने हमें जाओ होंगलिंग को दिखाई जाती है जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में रहती है। फिर वो कह रही होती है कि तुम्हारा ये टीचर आमतौर पर तुम्हें बहुत ही ढिलाई से डिसिप्लिन करता है, पर आज मैं तुम्हें सिखाने वाली हूँ कि एक टीचर और एक ताऊ को कैसे रिस्पेक्ट करना होता है। और जाओ होंगलिंग की ये बातें सुनने के बाद हमें लिंजाओ को दिखाया जाता है जिसके सर से पसीना आ रहा होता है, वो बहुत ही ज्यादा डरा हुआ रहता है। सीन शिफ्ट होता है, हमें कुछ घंटे के बाद का सीन दिखाते हैं। वही हम लिंजाओ को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा थका हुआ रहता है। फिर वो उसके मास्टर को कह रहा था कि नहीं नहीं मास्टर मैं और नहीं कर सकता, मेरे पास कोई भी एनर्जी नहीं बचा हुआ है। वहीं पे लिंजिन मनी मन में कह रहा होता है कि अभी के डुएल में मेरा जो ड्रंक इमोर्टल मून स्टेप है उसके वहां से मैं मास्टर के सभी अटैकों में से सिर्फ ओनली सत्तासी टाइम अटैक को डॉज किया है। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरा स्वॉर्डमैनशिप फिर से इंप्रूव हुआ है, और या फिर ये सिस्टम का दिया हुआ reward blessing of being heaven soling immortal technique की वजह से ये सब हो रहा है? होली सेट, ये तो बहुत ही ज्यादा स्कैरी है। अगर इस तरह से चलता रहा तो याचन मेरे साथ फाइट कैसे करेगा, वो तो आसानी से हार जाएगा। तभी अचानक हमें दिखा जाता है कि लिंजा के सामने जा होंगलिंग आती है। फिर वो कह रही होती है कि बुरा नहीं है, किंगडम सिटी के अंदर एक्सपीरियंस गेन करने के लिए गए थे, पर असल में तुम धर्मा रिलम पे एंटर कर चुके हो। मेरे डिसाइपल से जैसे उम्मीद था, ऐसा लगता है कि तुम भी एक स्वॉर्डमैनशिप जीनियस हो। उसके बाद जा होंगलिंग लिंजा के चेहरे पे हाथ रखती है। फिर वो कह रही होती है कि मेरी आंखों की तरफ देखो, और वहीं पे लिंजा मनी मन में कह रहा था कि अरे ये तो मेरे कॉन्सिक्वेंस को मैं खो रहा हूँ। फिर उसके बाद लिंजा जो अपना आंख खोल के देखते हैं वो Fantasy वर्ल्ड से बाहर आ गया होता है। वहीं पे लिंजा का नजर उसके मास्टर की तरफ जाता है। उसका मास्टर बहुत ही चिंता में रहती है और ये देखने के बाद लिंजा कह रहा होता है मास्टर क्या गलत है? वहीं पे जाओ होंगलिंग कह रही होती है कि तुम्हारा धर्म रिलम पे जो स्वाड है वो बहुत ही ज़्यादा स्कैरी है, मुझे हमेशा फील होती है कि मैं उस चीज़ को कहीं पे देख चुकी हूँ। तभी अचानक से जाओ होंगलिंग कह रहे थे कि चलो भूल जाओ, ज़्यादा सोचने से कोई फायदा नहीं है। और हाँ वैसे तुम अभी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी हो, किंगडम सेट के पूरी यंगर जनरेशन में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। यहाँ तक कि तुम्हारे ये मास्टर जब यंग था तो तुम्हारे साथ अगर फाइट करता तो फिफ्टी फिफ्टी चांस रहता जीतने का। वहीं पे लिंजिन मनी मन में कह रहा होता है कि चाहे जो भी हो, मेरा ये स्ट्रेंथ बढ़ने के कारण मुझे लग रहा है कि याचन के साथ कुछ जुड़ा हुआ है। और याचन इस माउंटेन पे एंटर करने से पहले मेरा कल्टीवेशन दस साल तक एक ही रिलम पे अटका हुआ था, पर याचन जब इस माउंटेन के अंदर एंटर किया तभी एक महीने के बाद ही मेरा कल्टीवेशन फाउंडेशन बिल्डिंग से सीधा धर्मा रिलम पे पहुंच गया। और ये सब कुछ ये डॉग सिस्टम की वजह से हो रहा है। और यहाँ पे सभी हीरोइन का जो एबनॉर्मेलिटी बिहेवियर है ये सब कुछ सच सिस्टम को एक्सपोज करने के बाद ही मुझे पता चलेगा। उसके बाद लिंजा उसके मास्टर की तरफ देखने लगता है। फिर वो मनी मन में कह रहा था कि चलो अब ये दुनिया को छोड़ने का समय आ चुका है, और ये दुनिया छोड़ने से पहले मेरे आसपास जितने सारे करीब लोग हैं उसे कुछ कहना है। फिर वो उसके मास्टर को कह रहा था कि मास्टर मुझे आपसे कुछ कहना है। वहीं पे जाओ होंगलिंग कह रही होती कि क्या कहना है बताओ, तुम्हारा ये मास्टर सुन रही है। तभी अचानक हमें दिखाया जाता है कि कोई चिल्लाते हुए अनाउंस करता है किंगडम सेट के सभी पांचों ब्रांचेस के लीडर और सभी डिसाइपल इस ऑर्डर को मानिए, क्योंकि डीमन सेट अपना मूव पहले शुरू कर दिया, जिसकी वजह से ईस्टर्न रीजन पे जो अच्छे और एविल का सिचुएशन है वो बहुत ज्यादा टेंस हो चुका है। तो इसलिए हमारे किंगडम सेट के सिक्स सेंट ये डिसीजन लिया है, फाइव मार्डियन मार्शल आर्ट कंपटीशन का जो डेट है वो एडवांस में कल दोपहर को होने वाला है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी तैयार रहेंगे अपने स्ट्रेंथ के साथ बैटल पे फाइट करने के लिए। फिर हम जाओ होंगलिंग को देखते हैं जो लिंजा को कह रही होती है कि five Mardian martial art competition का जो शेड्यूल है वो पहले ही आ चुका है, तो याचन को तुमने जो प्रॉमिस किया था वो कल तुम्हें फुलफिल करना है। अब तुम्हें रेस्ट के टाइम पे बहुत ही ज्यादा कड़ी मेहनत करना होगा और तुम चिंता मत करो, तुम्हें सपोर्ट करने के लिए हमेशा तुम्हारे मास्टर रहेगी, क्या तुम समझे? और वे हम लिंजा को देखते हैं जो कुछ नहीं कह रहा होता है। जाओ होंगलिंग कह रही होती है कि वैसे तुमने अभी कहा ना कि तुम मुझे कुछ कहना चाहते हो, तो टीचर होने के नाते आज रात तुम्हें जो चीज चाहिए वही चीज देने का मैं कोशिश करूंगी। लिंजा कह रहा होता है कि अच्छा ठीक है, आपका ये डिसाइपल आपसे कुछ कहना चाहता है और मैं उम्मीद करता हूँ कि मास्टर मिडिल में कोई इंटरफेयर नहीं करेगी और मैं एक ही सांस में सब कुछ कहना चाहता हूँ। मास्टर मैं इस जगह पे दस सालों से भी ज्यादा रह चुका हूँ और इस दस सालों में आपने मुझे रेज किया और बहुत ही ज्यादा केयर किया, पर मैंने आपको कभी भी ये thank you नहीं कहा। उसके बाद लिंजा जाओ होंगलिंग के सामने झुकते हुए कह रहा होता है कि मास्टर आप मेरे ये प्रणाम स्वीकार करें। और अचानक से लिंजा का ये सब हरकतें को देखने के बाद में जाओ होंगलिंग को दिखाई जाती है जो चौंकते हुए कह रही होती है कि जाओ ना वही पे लिंजाओ कह रहा होता है और उसी के साथ ही साथ आपका ये डिसेबल मास्टर को कहना चाहता है, अगर कभी एक दिन मैं यहाँ पे नहीं रहता हूँ तो मास्टर आप खुद की ख्याल रखना और जितना कम हो सके उतना कम ही दारू पीना और आपके लोटस के पे जो पेड़ और पौधे हैं उस सभी का ख्याल रखना, उस सभी के ऊपर पानी देना, नहीं तो फूल नहीं उगेगी। मुझे पता है कि मास्टर को इस जिंदगी में किसी भी चीज़ से डर नहीं है, फिर भी मास्टर खुद का ख्याल रखना। और हाँ, मास्टर का जो फेवरेट क्रिप्सी लिंची केक है जो मैंने बनाया था, आपका ये डिसाइपल उस केक का रेसिपी आपको लिख के दे देगा। और अचानक से मुझे एहसास हुआ कि आपका ये डिसाइपल इन वर्षों में अपने मास्टर की सेवा में बहुत प्रयास किया है। तभी अचानक से हम जाओ होंगलिंग को देखते हैं जो चिल्लाते हुए कह रहे होते कि ये काफ़ी है, तुम्हारे टीचर होने के नाते मैं तुमसे ये सब नहीं सुनना चाहती और निश्चित रूप से तुम्हारे मास्टर की सेवा तुम्हें व्यक्तिगत रूप से करनी होगी, पर तुम दूसरे को मेंशन क्यों कर रहे हो। फिर हम जाओ होंगलिंग को देखते हैं जो लिंजाओ की ये सब बातें सुनने के बाद थर थर कांप रही होती है। फिर वो कह रही होती है कि मैं टीचर होने के नाते मुझे तुम्हारी जरूरत है और five Martian martial art competition में याचन को तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से पीटना है, उसके बाद तुम तुम्हारे मास्टर के पास ऑनेस्टली लौट आना और तुम्हारा ये मास्टर चाहता है कि तुम तीन जन्मों और तीन जन्मों की सेवा करो, क्या तुम समझे? तो गाइस इंडिया में जो रहता है ना कि किसी कोई कोई लड़का अगर किसी लड़की को प्यार करता है या फिर कोई लड़की किसी लड़की को प्यार करता है तो कहता है ना कि मैं आपके साथ सात जन्मों तक रहूंगी या फिर रहूंगा। तो वही चीज़ हमें मांगा पे कहने का कोशिश कर रहा है। या फिर तीन जन्म, यानी चाइना में शायद जो बातें हैं वो तीन जन्म है, हमारे इंडिया पे जो सात जन्म है वही चाइना में तीन जन्म है, तीन जन्म में एक रिश्ता पूरा होता है, ऐसा ही कुछ है। और वहीं पे वो जाओ होंगलिंग कहने का कोशिश कर रहा है कि तीन जन्म मतलब वो कभी भी लिंजा उसे छोड़ के ना जाए। उसके बाद हम लिंजा को देखते हैं जो जाओ होंगलिंग की तरफ देखते हुए मनी मन में कह रहा होता है कि ना छोड़ने का इच्छा का विचार कभी इतना मजबूत नहीं रहा। सच में पूरे किंगलैंड सेट के अंदर सिर्फ यही इंसान है जिसे मैं सबसे ज़्यादा केयर करता हूँ। तभी हम जाओ होंगलिंग को देखते हैं जो दूसरी तरफ मुंह करते हुए कह रही होती है कि अच्छा ठीक है जाओ ना, कल के बैटल पे मैं तुम्हें हारने के लिए परमिशन दूंगी, अगर तुम उस बैटल पे नहीं जीतते हो तो तुम हमेशा मेरे डिसाइपल रहोगे। पर फिर जाओ होंगलिंग वहां से जाते हुए कह रही होती कि तुम्हें भविष्य में ऐसे समाज से बाहर की बातें कहने का इजाज़त नहीं है। फिर वो माउंटेन के नीचे जाने लगती है। फिर वो कह रही होती है कि जो लोग बसंत के लिए दुखी है और शरद श्रुति के लिए दुखी है वो बहुत ही घृणित है। वहीं पे हमें दूसरी तरफ लिंसा को दिखाते हैं जो उसके मास्टर को जाते हुए देख रहा होता है। फिर वो अचानक से चिल्लाते हुए कह रहा होता है कि मास्टर आपका ये डिसाइपल कहना चाहता है कि आपका ये डिसाइपल कहीं पे भी रहे आपको हमेशा प्यार करता रहेगा। और वहीं पे हमें जाओ होंगलिंग को दिखाई दिए जो लिंसा की ये सब बातें को सुनने के बाद अपने सीने पे हाथ रखते हुए कह रही होती है कि जाओ मैं तुम्हारी टीचर हूँ। तभी अचानक से जाओ होंगलिंग ब्लास्टिंग करने लगती है। फिर वो मनी मन में कह रही थी कि नहीं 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 गलत है, जानो ने अभी क्या कहा, मुझे वो पसंद करती है, क्या मैं जो सोच रहा हूँ वो वही कहने की कोशिश कर रहा है, पर वो मेरे डिसाइपल है, मैं मेरे डिसाइपल को खुद के हाथों से रेज किया है, मुझे अब बहुत ही ज्यादा अनियंत्रित महसूस हो रही है। फिर अचानक से जाओ होंगलिंग वहां से दौड़ के जाने लगती है। फिर वो मनी मन में कह रही थी कि मुझे जल्दी से यहाँ से निकलनी होगी, नहीं तो मैं एबनॉर्मल हो जाऊंगी। सीन शिफ्ट होता है, हमें सेंजाओ प्लेस के लॉन्गसू पीक को दिखाता है। वहीं पे हम जू विनिंग को देखते हैं और उसके साइड पे हमें गु येरोंग को दिखाई जाती है। वहीं पे जू विनिंग कह रही हुई थी कि जैसे कि जूनियर सिस्टर गु ने कहा, इस ऑपरेशन में सबसे बड़ा योगदान निस्संदेह चीफ सेलुअन फिगलन का है।
ये उनकी कमान और नेतृत्व में था। और जू विनिंग की ये सब बातें सुनने के बाद हमें किंगलोन सेट के हेडमास्टर को दिखाया जाता है जो कह रहा होता है कि ऐसा लगता है कि हम सभी इन सभी वर्षों में गलत रहे। असल में जूनियर सिस्टर होंगलिंग एक टैलेंटेड डिसाइपल एक्सेप्ट जो उसके मास्टर को बहुत ही ज़्यादा रेस्पेक्ट करता है और उसके पास बहुत ही आउटस्टैंडिंग एबिलिटी है।
किया है।
तभी अचानक हमें दिखा जाता है कि डिमन सेट के स्पाई को जो कह रहा होता है कि डैम it, क्या ऐसा हो सकता है कि एल्डर कुछ भूल चुका है? किंगलोन सिटी के इस लड़ाई में केवल तीन वन वाई जैसे तीन अनवर्ती लोग ही नहीं मारे, घोस्ट विच सेक्ट लगभग पूरी तरह से नष्ट हो गया था। और डिमन सेट के स्पाई की ये सब बातें सुनने के बाद किंगलोन सेट के हेडमास्टर कह रहे थे कि ओ जूनियर ब्रदर यानी अगर हमें याद नहीं करवाता तो हम ऑलरेडी वो भूल चुके होते। उसके बाद हेडमास्टर गु येरोंग और जू की तरफ देखते हुए कह रहा होता है कि मार्शल नेफ्यू जू और मार्शल नेफ्यू येरोंग सभी डीमन और घोस्ट विच सेक्ट के ऊपर जो एक्शन लिया था, क्या वो सिलोन पिक के चीफ डिसाइपल लिंजाओ था? और हेडमास्टर की ये बातों को सुनने के बाद हमें गु येरोंग और जू यू को दिखाई जाती है जो कह रही थी कि हाँ ये बात ये है। तभी अचानक हमें दिखाई जाता है कि वहीं पे याचन आ जाता है। फिर वो कह रहा होता है कि तिनवान पिक के चीफ डिसाइपल याचन सभी एल्डर को ग्रीट करता है। और वैसे सीनियर सिस्टर जो इनिंग ने जो कहा, सिलोन पिक के चीफ डिसाइपल लिंजाओ ने करीब मैन तियानवान बॉय डीमन को मारा है, पर घोस्ट विच सेक्ट के great witch master three thousand brazen armour corpse five hundred demon sect के डिसाइपल सभी ये याचन के स्वाड के नीचे मारा गया है। वहीं पे हमें दूसरी तरफ ऑडियंस को दिखाया जाता है जो लिंजन की ये सब बातें सुनने के बाद अपना अपना ओपिनियन देने लगता है। वहीं पे एक बंदा कह रहा होता है कि याचन सिर्फ फर्स्ट स्टेज के धर्मा रिलम पे है ना, पर वो असल में डिमन सेक्ट के इतने सारे पावरफुल मास्टर और घोस्ट विच सेक्ट के ग्रेट which master को मारने में सक्सेसफुल हो गया, जिसका कल्टीवेशन नेचर सोल रेंज पे है। वहीं पे एक दूसरा बंदा कह रहा था कि सच में याचन कुछ ही महीना हुआ है आपने प्रैक्टिस किया है, पर ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल बन गए, सच में ये बंदा हेवन का सोन है। वहीं पे मैं दूसरी तरफ याचन को दिखाया जाता है जो ऑडियंस का ये सब बातें सुनने के बाद वो खुद ही खुद से कह रहा होता है कि एल्डर सी क्या आपने देखा, हजारों लोगों द्वारा प्रशंसा किया जाने और ये चिट्टियों को चौंका देने का ये भावना वापस आ गया है। आ, आ। वहीं पे मैं एल्डर सी को दिखाया था जो याचन की ये सब बातों को सुनने के बाद कह रहे थे कि हे मैं सच में बहुत ही ज्यादा बेशरम हूँ, ये वाकई शर्मनाक है कि मेरे पास तुम जैसे लोगों के साथ जुड़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। उसके बाद हमें एल्डर सी को दिखाया जाता है जो उस दिन के बारे में बताने लगता है, कह रहा होता है कि उस दिन याचन ने अपने निर्दोष साथी डिसाइपल को मारने के बाद लिंजाओ के टोकन को बर्बाद कर दिया और दूसरे के क्रेडिट को ले लिया, और कुछ दिनों से याचन मुझे secret technique burning blood of सुस्तिया breath को सिखाने के लिए मजबूर करवा रहा है। फिर ब्रेक थ्रू करने के बाद ही वो सेट के अंदर रिटर्न आया है। सीन प्रेजेंट पे आता है, हमें याचन को दिखाता है जो कह रहा था कि चिंता मत कीजिए, कल जब five Mardian martial art competition खत्म हो जाएगा मैं लिंजन को मेरे पैरों के नीचे लेके आऊंगा और उसे कुचल दूंगा। उसके बाद उसे पता चलेगा कि सिलोन पे के सीनियर ब्रदर उसके सभी जूनियर सिस्टर के सामने और उसके मास्टर के सामने कैसे वो अपना डिग्निटी खो बैठता है। उसके बाद उसे महसूस होगा ये जो फीलिंग्स है वो मौत से भी दर्दनाक है। और याचन की ये बातें सुनने के बाद एल्डर से कह रहा था कि हे लिटिल फ्रेंड, तुम खुद के Fantasy में ज्यादा खोए मत रहो, और मैं तुम्हें पहले ही कह चुका हूँ कि ये secret technique burning blood of breathing ये तुम्हें कम समय के लिए तुम्हारा कल्टीवेशन हाई करवा देगा और तुम्हारे कल्टीवेशन के रिलेम के जो फाउंडेशन है वो सॉलिड नहीं रहेगा। याचन कह रहा होता है कि एल्डर सी आपने मुझे ऑलरेडी ये कह चुके हैं तो ये सब कुछ सही है, और आपने कहा है कि मैं याचन सन ऑफ डेस्टिनी हूँ जिसके पास ओवरफ्लोइंग लक है और मैं इस दुनिया के ग्रेटेस्ट पर्सन हूँ, तो मैं मेरे छोटे से लक को अगर सेक्रीफाइस कर भी देता हूँ तो क्या जाता है। और बात रही ऑर्गन की, तो हम फ्यूचर में live not in elixir refine कर सकते हैं।
सीन शिफ्ट होता है, हमें लॉन्गसू पीक को दिखाता है। वहीं हम जियांग को देखते हैं जो एक कब्र के सामने बैठा रहता है। फिर वो कह रहा होता है कि होंगिया तुम्हारा ये सीनियर ब्रदर लॉन्गसू पीक के अंदर वापस आ चुका है, पर अनफॉर्चुनेटली तुम्हारा ये सीनियर ब्रदर कॉर्प्स डीमन को मारने में फेल हो चुका है। मैं कॉर्प्स डीमन को मारने से पहले जूनियर सिस्टर गो एरोंग ने उस कॉर्प्स डीमन को मार दिया है, लेकिन तुम्हारे ये सीनियर ब्रदर का यात्रा व्यर्थ नहीं गया। तुम्हारे ये सीनियर ब्रदर ने घोस्ट विच सेट के ग्रेट मैजिशियन को मार डाला, यहाँ तक कि मैं घोस्ट विच कल्ट के इलाइट को भी मार दिया है। और इसका मतलब ये भी है जब एट डीमन सेट हमारे माउंटेन के अंदर अटैक करेगा तो हमारे किंगडम सेट के ऊपर कम डीमन का दबाव होगा और उसके साथ ही साथ कम डिसाइपल घायल होगा। पर फ्यूचर में ये सब कुछ इतना आसान भी नहीं होने वाला है। पिछले बैटल पे जब मैं ग्रेट विच मास्टर के साथ बैटल कर रहा था, याचन ने मेरे ऊपर स्नेक अटैक किया था। उस अंधेरे में उसके फेस को तो मुझे याद नहीं है, पर उसके हाथ पे रहे वो ब्लैक स्वार्ड और उसके स्वार्ड इंटेंट मुझे बहुत ही अच्छी तरीके से याद है। वही याचन मेल प्रोटागोनिस्ट है। इस दुनिया में वही सिर्फ सोन ऑफ डेस्टिनी मुझे रोक सकता है। नहीं, मुझे सब कुछ प्लान करके रखना होगा। तियानन ब्लड डीमन मूव करने से पहले ही मुझे तियानन ब्लड को मारना होगा। मुझे ये प्लान फेल नहीं होना चाहिए। सीन शिफ्ट होता है, हमें लॉन्ग सुबह के बाहर का सीन दिखाता है। वही हम देखते हैं कि लिंजा आया होता है और उसके सामने एक सर्वेंट रहता है। वो कह रहा होता है कि chief disciple Lin senior brother Jiang कल ही लौटे हैं और वो अभी रेस्ट कर रहा है और मुझे डर है कि सीनियर ब्रदर जियांग से मिलना अभी सही नहीं है। और उस सर्वेंट की ये बातें सुनने के बाद लिंजा कह रहा था कि ये सब कुछ सही है, मैं सिर्फ टेंशन कर रहा था कि वो सही से लौटा या नहीं। वो अगर सही से लौट गए मुझे और कुछ नहीं सुनना है। अच्छा ठीक है, उसे रेस्ट करने दो। वही वो सर्वेंट कह रहा था कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया चीफ लिन। वही लिंजा मनी मन में कह रहा होता है कि ये घोस्ट विच सेट के ग्रेट विच को जियांग ने मारा था ना, पर उसके क्रेडिट को याचन ने क्यों ले लिया? ये प्लॉट पूरा डिफाइंड है। मैं ऐसे उम्मीद ही कर सकता हूँ कि कल के five meridian martial art competition में कुछ गलत ना हो। और लिंजा के पीछे हमें गो एरोंग को दिखाई जाती है जो छुपके से झड़ियों के पीछे से लिंजा को देख रही होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि सीनियर ब्रदर, अगर याचन और आपके बीच में जो बैटल है वो अनचेंजेबल फेट है तो फिर उसे प्रकृति को अपना काम करने देना चाहिए। मैं आसमान को देख के कसम खाती हूँ सीनियर ब्रदर, अगर आपको five meridian martial art competition खत्म होने के बाद मास्टर आपको सजा देती है तो मैं जरूर हमेशा आपके साथ रहूंगी। और उस समय के बाद हमें किसी भी चीज को लेकर टेंशन करने की जरूरत नहीं है, हम हमेशा एक साथ रहेंगे। पर तभी जैसा हमें दिखा जाता है कि सेकंड जूनियर सिस्टर के पीछे से कोई कह रहा था कि सेकंड जूनियर सिस्टर, गोयारोंग जब पीछे मुड़ के देखता है हमें दिखाया जाता है कि वो इंसान कोई और नहीं थर्ड जूनियर सिस्टर रहती है। और थर्ड जूनियर सिस्टर को यहाँ पे देखने के बाद सेकंड जूनियर सिस्टर कह रही होती कि जूनियर सिस्टर तुम यहाँ पे इतनी लेट पे क्यों आए हो? भाई पे थर्ड जूनियर सिस्टर कह रही होती है कि सीनियर सिस्टर तुम आ सकते हो पर मैं नहीं आ सकती। फिर थर्ड जूनियर सिस्टर कह रही होती है कि सीनियर सिस्टर कल के मैच के शेड्यूल के हिसाब से मैं फर्स्ट टीम पे सिल्वन पीक को रिप्रेजेंट करने वाली हूँ और हम सभी का fourth junior sister Luyan second team को रिप्रेजेंट करने वाली है, पर आपका जो ओपोनेंट है वो और भी ज्यादा टेरिफाइंग है। और थर्ड जूनियर सिस्टर की ये बातें सुनने के बाद मैं सेकंड जूनियर सिस्टर को दिखाई थी जो कह रही होती है कि तो तुम जूनियर सिस्टर कहना चाहती हो कि तुम्हें डर है कि मैं जू वेनिंग के सामने हार जाऊंगी। जूनियर सिस्टर मैं तुम्हें एडवाइस देता हूँ, ये सब चीजों के लेकर चिंता करने का कोई जरूरत नहीं है तुम्हें। भले ही जू वेनिंग पिछले मार्शल आर्ट कंपटीशन में मेरे खिलाफ जीतने के लिए काफी लाकी थी, पर तुम ये मत बोलना तुम्हारा ये सीनियर सिस्टर टाइटल जीता है। गो येरोंग की ये सब बातें सुनने के बाद थर्ड जूनियर सिस्टर कह रही होती कि हे सीनियर सिस्टर, कुछ समय के लिए हमेशा खुद के ऊपर घमंड रहना ये अच्छी बात नहीं है। वहीं पे थर्ड जूनियर सिस्टर मनी मन में कह रही होती है कि हेवनली मेमोरी के हिसाब से सेकंड जूनियर सिस्टर अभी भी जू वेनिंग के सामने हार जाएगी। उसके बाद याचन सेकंड जूनियर सिस्टर के सामने आएगा और सेकंड जूनियर सिस्टर को कंफर्ट करेगा, फिर वो जू वेनिंग को हरा देगा। उसके बाद याचन सीनियर सिस्टर के दिल को जीत लेगा।
वैसे तो मैं मेरे सीनियर सिस्टर को बहुत ही ज़्यादा नफरत करती हूँ क्योंकि वो मेरे साथ सीनियर ब्रदर को लेकर कम्पीट कर रही है, पर मैं ये नहीं चाहती कि सीनियर सिस्टर वो घिनौना इंसान याचन के हाथों गिर जाए। वही हम गो येरोंग को देखते हैं जो थर्ड जूनियर सिस्टर को कह रही होती है कि जूनियर सिस्टर हो सकता है कि एक अननोन टाइम और स्पेस पे मैं जूनियर के सामने हार गई, पर इस दुनिया में मैं कसम खाती हूँ कि मैं कल उसे हराऊंगी। वही थर्ड जूनियर सिस्टर कह रही होती है कि मैं चाहती हूँ कि मैं सीनियर सिस्टर के बदले में जूनियर के साथ फाइट करूँ ताकि तुम तुम्हारे स्ट्रेंथ को बचा के रखो और याचन को हरा पाओ। और थर्ड जूनियर सिस्टर की ये बातों को सुनने के बाद सेकंड जूनियर सिस्टर कह रही होती कि क्या तुम सच में मेरे बारे में ऐसा सोचते हो? भाई थर्ड जूनियर सिस्टर कह रही होती है कि मुझे परवाह नहीं है कि सीनियर सिस्टर मेरे बारे में क्या सोचती है या फिर मेरे ऊपर क्या मिसअंडरस्टैंडिंग है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि five Mardian martial art competition खत्म होने के बाद सीनियर ब्रदर सेफ होना चाहिए। वही हम गो राउंड को देखते हैं जो थर्ड जूनियर सिस्टर को कह रही होती है कि जूनियर सिस्टर चलो हम कल मौत तक फाइट करते हैं, और जब ये सब कुछ सीनियर ब्रदर के लिए है तो हम दोनों के बीच में जो फाइट है उसे बंद करते हैं। वैसे हम ग्रो होने के बाद सीनियर ब्रदर को लेकर हम हमेशा एक दूसरे के ऊपर जेलस रहे हैं और बहुत ही लंबे समय हो गए हैं हम एक साथ अच्छे बात नहीं किए हैं। उसके बाद गो एरोंग दोनों हाथ को दो तरफ फैला देती है, फिर वो कह रही होती है जब हमारा गोल सेम है तो चलो आज हम दोनों सिस्टर एक दूसरे को हग करते हैं और कल फाइट के लिए तैयार होते हैं। उसके बाद में थर्ड जूनियर सिस्टर को दिखाती है जो सेकंड जूनियर सिस्टर को हग कर लिया होता है। वहीं पे थर्ड जूनियर सिस्टर कह रही होती है दरअसल जब तक सीनियर ब्रदर को बाहर लोग छीन नहीं लेते हैं तब तक ऐसा लगता है कि सीनियर सिस्टर को दान का आधा हिस्सा देना इम्पॉसिबल नहीं है। सीन शिफ्ट होता है, हमें फिंगमिंग पीक के फेरी पुल को दिखा जाता है। वहीं पे हम जो विनिंग को देखते हैं जो नहा रही होती है पर वो थोड़ी उदास रही होती है। तभी अचानक से कोई कह रही होती है कि क्या सोच रहे हो विनिंग। जो विनिंग जब पीछे मुड़ के देखता है दिखाता है कि वो इंसान कोई और नहीं फिंगमिंग पीक के पिक मास्टर रहती है। फिर उसके बाद जो विनिंग कह रही होती है कि डिसाइपल मास्टर को ग्रीट करती है। वहीं पे हम पिक मास्टर को देखते हैं जो विनिंग को कह रही होती है कि वेल तुम हमेशा मुझे इतना पोलाइटली बात करते हो पर तुम्हारा यह टीचर हमेशा तुम्हें अपना मानती है, तो इसलिए हम जब अकेले में रहेंगे तुम्हें इतना ज़्यादा पोलाइट होने का ज़रूरत नहीं है। वैसे विनिंग तुम जब किंगडम सिटी से वापस लौटे मैंने तुम्हें नोटिस किया कि तुम थोड़ा डिस्ट्रैक्ट थे, क्या ये सब कुछ कल के five Mardian martial art competition की वजह से है? भाई भाई जो विनिंग कह रही होती कि मास्टर आपको ये सब कुछ चिंता करने का ज़रूरत नहीं है, आपका ये डिसाइपल सब सही है। वही मैं जो विनिंग के मास्टर को दिखाई जाती है जो कह रही होती है कि हे तुम उस तत्व को दूसरों से छुपाने में सक्षम हो सकते हो कि तुम तुम्हारे दिल में कुछ छुपा रहे हो, लेकिन तुम तुम्हारे मास्टर के सामने कुछ छुपा नहीं सकते और तुम five Mardian martial art competition को लेकर चिंता नहीं कर रहे हो, तो सिर्फ यही हो सकता है एक शब्द लव है, इसको लेकर चिंता कर रहे हो। भाई पे मैं जो विनिंग को दिखाई जाती है जो उसके मास्टर की बातों को सुनने के बाद ब्लासिंग करते हुए और हर बारी करते हुए कह रहे थे कि मास्टर ने गलत समझा है, आपका ये डिसाइपल सिर्फ इमोर्टलिटी बनने में फोकस करती है और मैन और वुमेन के बीच में जो लव है उसको लेकर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। और हमें जो विनिंग के मास्टर को दिखाई जाती है जो विनिंग की ये सब बातें सुनने के बाद हंसते हुए कह रही होती है कि हे तुम्हारे फेस को देखो पूरा रेड हो चुका है, चलो तुम्हारा ये मास्टर गेस करता है कि वो इंसान कौन है, क्या वो नेक्स्ट डोर के यंग नेफ्यू है। और वही जो विनिंग को दिखाई जाती है जो उसके मास्टर की ये सब बातों को सुनने के बाद ब्लास्टिंग करती है कह रही थी कि मास्टर आपको ज्यादा ही सोच रहे हैं, सीनियर ब्रदर लिंजा को लेकर कुछ भी नहीं सोचती हूँ, सीनियर ब्रदर लिंजा और मेरे बीच में जो रिलेशनशिप है वो प्योर और इनोसेंट है।
मैं
वही पे जो विनिंग के मास्टर कह रही होती है कि मेरे अच्छे डिसेबल किसी ऐसे व्यक्ति से प्यार करना जो तुम्हारे जैसा है बहुत ही अच्छी बात है, तो तुम्हें उससे क्यों बचना चाहिए, तुम जरा खुद को पूछ के देखो। और अगर तुम और नेफुलिन एक दूसरे को प्यार करते हो तो मैं जरूर तुम्हारे लिए सिल्वन पिक के मैरिज प्रपोजल लेके जाऊंगी।
हो।
वहीं पे जो विनिंग को दिखाई जाती है जो उदास होते हुए कह रही होती है कि आपका ये डिसाइपल सीनियर ब्रदर लिंजिन के ऊपर इंटरेस्टेड है, पर वो मेरे बारे में ज़्यादा कुछ नहीं सोचता है। और आपको तो पता है कि उसके साइड पे तीन चाइल्डहुड स्वीट हार्ट है जो तीनों ही बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और प्रिटी है। जोइनी की ये सब बातें सुनने के बाद जोइनी के मास्टर कह रही होती कि डैम, वो तीनों येलो हेयर वाली लड़की मैन के बारे में क्या जानती है। वैसे इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ है तुम्हारा जो ये मास्टर कभी ट्राई नहीं किया है, पर मैंने बहुत सारा बुक रीड किया है और बहुत सारे कुछ नॉलेज गेन किया है। और आज रात तुम्हारे ये मास्टर तुम्हें सिखाने वाला है कि स्पिरिचुअल प्रैक्टिस के अलावा मैन क्या पसंद करता है। और मास्टर की ये सब बातें सुनने के बाद में जो विनिंग को दिखाती है जो टोटली शॉक हो गई होती है, वो ब्लास्टिंग कर रही होती है। वहीं पे उसका मास्टर कह रही होती है कि मेरे अच्छे डिसाइपल खुद को रिलैक्स करो और तुम्हारे मास्टर के ऊपर विश्वास रखो। फिर हम जोइनी के मास्टर को देखते हैं जो जोइनी के कमर पे हाथ रख के अपने तरफ खींच लिया होता है। फिर जोइनी के मास्टर कह रही होती है हो सकता है कि आज रात तुम्हारे ये मास्टर जो कुछ भी तुम्हें सिखाने वाला है वो सीक्रेट रियल्म स्वॉर्ड फैमिली के five Mardian martial art queen technique है, और अगर ये टेक्निक तुम और मार्शल नेफ्यू लिन मिलके एक साथ यूज करते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। और गाइस यहीं पे आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। सीरीज अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एपिसोड पाने के लिए। और हाँ गाइस, इस सीरीज पे बहुत ही अच्छा खासा रिस्पॉन्स आया है। एपिसोड वन पे तो फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर व्यूज़ चला गया है। तो मुझे पता नहीं है कि ये इतना इंटरेस्टिंग सीरीज़ है व्यूअर्स के लिए, तो चलो देखते हैं क्या होता है आगे। आपको अगर अच्छा लग रहा है ये सीरीज़ तो कमेंट करके बताओ, मैं एपिसोड बनाने की कोशिश करूँगा। और ऑलरेडी दो चैप्टर बाकी है तो उससे एक एपिसोड बन जाएगा, ठीक है। तो आज या कल ही अपलोड कर दूंगा, चिंता मत करो। और कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। और ये सीरीज़ पे जितना आगे चैप्टर आते जा रहा है स्टोरी उतना ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते जा रहा है, तो देखते हैं आगे क्या होता है। और वीडियो डिस्क्रिप्शन को इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, फॉलो करो, ठीक है। मतलब फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जाकर फॉलो करो जल्दी से। और एक पेज का एपिसोड खत्म करते हैं, बाय बाय।